कि हाल चाल स्रीकाल मैं हूँ आडिसन और आज हम आगे हैं एक और स्टोरी टाइम वीडियो के साथ यह वीडियो उस समय के है जब मैं आल्मोस्ट स्कैम हो गया था जी हाँ आपने सही सुना मैं आल्मोस्ट स्कैम हो गया था तो वीडियो के उटोवर्स चलते हैं बट इंट्र तो इस बात है 30 जून की साथ साड़े साथ बज़रे होंगे शाम की मुझे एक मैसेज आता है ठीक है जिसमें दो चीज़े होती है एक तो है एक वाइस नोट और एक मैसेज और यह वाइस नोट कुछ ऐसा जाता है सर मैं वाइस साप की तरफ से बात कर रहा हूं वाइस साप के हैड़ आफर से वाइस साप की तरफ से मैंने कॉल किया है वाइस साप कस्टमर अफिसर बात कर रहा हूं नियू दिल्ली से आप जो अपने मुबायल सल के अंदर वाइस साप यूज कर रहे हो इसी वाइस साप के न निपाल दुबाई जुनान और सौरियर इन पांच मलकों का लखी रो किया गया था जिसमें आपका नमबर इंडोरिजन में पहले नमबर पे वाटसाप का नमबर 25 लाका लोटरी विन कर चुका है ये 25 लाका लोटरी हासल करने के लिए ये जो आपको ये आपका लोटरी है ये पहुंच गया है मुंबाई की अंदर मुंबाई स्टेट बैंक ओफ इंडिया में वही है जो मैंने आपको चेक लैटर सेंड किया है इसके उपर आप देख लें ये बैंक मरेदर का नमबर है जो आपसे मुंबाई से बात करेंगे भारती स्टेट बैंक ओफ इंडिया से इनों आपका 25 लाका लाटरी आपको रसीब करवाना है और बताना कि लाटरी किस तरीके से मिलेगी और कैसे मिलेगी ये बैंक वाले का नमबर आपको सेंड कर दिया है इस नमबर को आपने पसे कॉल करना है ड्रेक्ट कॉल नहीं कर पाएंगे कि की लाटरी वाटसाव पे लगे तो वाटसाङोत के वाटसाव से कॉल करें से अगर आप से लाटरी नमबर पूछे तो यह उपडों वाटसाब करमचारी के दवारा है और वो कहते हैं कि आपने एक लॉट्री भेजी है, आपने एक लॉट्री जीती है, ठीक है, और ऐसे ऐसे चलता है, और एसे चलता है, he told me some steps to do, which I obviously did not do, and at the end, he asked me for a number, a number that is more dangerous than my credit card, like PIN, or any personal information, it was my SIM card number, okay, और मुझे स्कैम के बारे में पता था, क्योंकि मेरे पिताजी, और मुझे स्कैम के अंदर लिपट गये थे, और तब एक पुलिस वाले पुलिस अंकल, हमारे जाने पर चाने पुलिस अंकल ने हमें मदद की थी, तो इसकैम को ऐसा जाता है, और इसके बाद ये एक number पूछते है, ये SIM card का number है, बहुत ही खतरना है, क्योंकि अगर ये number उनके हाथों में लग गया, तो ये आपका SIM duplicate कर सकते है, जी हाँ आपने सही सुना, ना कि आपके phone, तो आपको पता भी नहीं है, कि आपके, लेट से bank account से इतना पैसे withdraw हुए हैं, तो ये है परीबाद, और आपको अगर पता लगाना है ना, तो बहुत शारे तरीके हैं, बर मेरे हिसाब से तीन main तरीके हैं, पहले तो फ्रेजिंग समझी, वो कॉंचे कॉंचे फ्रेज़ यूज़ करते हैं, तो इस scam में दो एक फ्रेज़ यूज़ था, यू हाव वन अ लॉट्री वर टटटटटव, एक यूज़, ठीक है, ये एक फ्रेज है, ये एक तरह का फ्रेजिंग है, दूसरा तरह है, इस पर्टिक्लर स्कैम में लॉट्री सिस्टम कैसे काम करती है, लॉट्री सिस्टम आपको एक टिकेट खरीनना पड़ता है, और टिकेट में आपको खुरेट के या पीछे पलटके एक नमबर होता है, और उस नमबर पर या उस नमबर की वज़े से आप जीतते हो, तो ऐसा नहीं होता है कि आप टिकेट खरीदे बिना ही लॉट्री आपको मिलती है, तो जब यह स्कैमर्स आप लोग से बात कर रहे होगे ना, आपको कुछ अजीब सा लगेगा, और वह अजीब चीज होके ना दो नाम है, एक तो है स्वीट टॉक और दूसरा है टाइम लॉक, ठीक है, तो स्वीट टॉक में क्या होता है, कि बहुत ही मीटी तरह कि आप से ब दूसरी बात है, यह इतना सब कहने के बाहर यह आपको बोलते हैं कि पंतरा मिनिट के अंदर आपको यह इतने यह सब्स करना पड़ेगा, वरना आपकी लॉट्री खो जाएगी, अब इसमें आपको क्या करना है, भाहर जाना थंडा पानी पीके आना है, थंडे दिमाग से स सकैम से बच गये हैं, तो जादेते हैं लोग, इस टाइम लॉक के वज़े से स्कैम के शिकार पड़ते हैं, तो टाइम लॉक पर क्या होता है, यह बोल देते हैं कि पंतरा मिनिट है, जैसमेने पहली बोला था है है, और अगर आपने नहीं कह Après आगे बढ़ जाता है, अब य चनकारी जानने है इन scam के बारे में तो मैं डिस्क्रिप्षण में दो वीडियो डाल हiau एक तो है अभी भाहिया और नियुदीदी का एक वीडियो और एक है काल रॉक भाहिया का एक वीडियो कार्ण कार रॉक भाया ॉक एक uh scam दीदी की वीडियो जिन में ये इस स्कैम के बारे में बात करते हैं और कौन से कौन से तरीकों से आपके पास पॉंटते हैं ये भी बताया जाता है तो इस वीडियो के लिए इत्ता ही मैं आपको अगली वीडियो में मिलूंगा अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक मा देज वीडियो बहुत ज्यादा पसंद आई तो सब्सक्राइब बटन दबा दीजे और नहीं पसंद आई तो निकल जाएए बाबाई टाटा